नमस्कार किसान भाई और मेरे साथियों, अतुल्य कृषि में आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, अभी हम लोग रायपुर से लगभग 60 किलोमीटर की दूरी पर कोणार्क डैम आए हुए हैं, जो कि हमारा महासमुंद जिले के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर दोस्तों हम आप लोगों को अभी दिखाने वाले हैं, ये जो आप देख पा रहे हैं तैरता हुआ Cage Culture में Fish farming आप लोगों को दिखाने वाले हैं, जो कि यहाँ पर जलाशय है। यहाँ हमारी जो है वही स्टार सप्लायर के द्वारा ये जो आप केज देख पा रहे हैं 216 केजेस हैं जो कि यहाँ पर इंस्टॉल किए गए हैं। काफ़ी सुंदर तरीके से, काफ़ी बेहतरीन जो है नज़र आ रहा है। तो ये इस केज के बारे में हम समझेंगे कि ये जो है इंस्टॉलेशन इसकी किस तरह से प्रोसेस की जाती है। इतना बड़ा जो है ये केज है वो कहीं यहाँ पर तैयार किया जाता है, किस तरह से तैयार किया जाता है और इसको स्टेबल किस तरह से रखा जाता है, क्योंकि ये जो है वह अभी यहाँ पर आंधी भी आएंगी, तूफान भी आएंगे, यहाँ पर हमको एक गहराई जो है वो वह बना कर रखनी होती है, तो उस डेप्थ को किस तरह से मेंटेन करके रखते हैं, तो इसको किस तरह से स्टेबल रखा जाता है और साथ ही इसमें जो मटेरियल है, कौन से मटेरियल इसमें यूज़ होते हैं, जिसको हम बात करेंगे कि आखिरकार ये जो ये बॉक्सेस होते हैं उसे क्या कहते हैं, ये इसमें जो जोड़ा किस तरह से गया है, तो इन सब चीज़ों के बारे में ए टू जेड हम बात करने वाले हैं कि इसमें जो है हमारी ये जो फ्लोटिंग में आप जो पूरा तैरता हुआ देख पा रहे हैं मछली पालन, इसमें किस तरह से यह इंस्टॉलेशन की जाती है और किस तरह से इसमें मछली पालन की जाती है, इसी के ऊपर हमारी पूरी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। तो वीडियो में आप अंत तक जरूर से बने रहे। सर जी नमस्कार, Atulya Krishi में आपका स्वागत है।
मैं Mirza Farid Baig, star supplier, technical head. अभी हम कोणार्क डैम पे आए हैं, जहाँ पर से हमारा सिक्स बाई फोर के जो केज लगे हैं उसको देखने के लिए अपन यहाँ आए हैं।
तो सर सबसे पहले हमारे किसान भाइयों को बताएंगे या फिर हमारे जो हितग्राही हैं जो कि यदि इसको इंस्टॉलेशन कराना चाहते हैं तो इसका साइड का सिलेक्शन किस तरह से किया जाता है, जगह का जो चुनाव है वो कैसे किया जाएगा?
पहले अपन क्या करते हैं, जगह के लिए अपन जगह देख लेते हैं कि केज अपन को फिट करना कहाँ पास है।
जी।
फिट करने के लिए अपन उसके जगह का देख लेंगे, इसमें एक डीप ले लेंगे, इसका नाप ले लेंगे कि कितना फीट पानी मैक्सिमम बारह महीना यहाँ पर बसता है। तो अपन उसका एलाइनमेंट निकाल के पूरा बराबर लेवल देख के डीप लेके और पूरा डीप को गिराते गिराते आएंगे, जहाँ पर हमको पंद्रह से बीस फीट तीस फीट पानी मिल गया तो वो अच्छी बात है, नहीं तो सिक्स बाई फोर के लिए मैक्सिमम पानी हमको पंद्रह फीट बारह महीना चाहिए।
तो ये रनवे के लिए हमने डबल लाइन रखा है, ये सारी चीज़ों को हम वहीं से जोड़ करके लाते हैं।
ये सारी चीज़ों को अपन बाहर से ही ना, जहाँ कम पानी रहे, तीन चार फीट पानी रहे, वहाँ पर से अपन को बनाते हुए बन जाए तो उसको अपन इंस्टॉलमेंट करके पानी में धीरे धीरे पहले सेटअप बना लेंगे, उसके बाद धीरे धीरे करके पानी में ढकेल ढकेल के एक दूसरे से एक दूसरे से कनेक्ट करके जोड़ते चले जाते हैं।
जी,
फिर जब बड़ा जब बन जाता है उसके बाद इसको अपन अंदर लेके आना धीरे धीरे आते लाते हैं।
जी। जी, तो ये बड़ा साइज़ भी आप वहीं किनारे में ही बना करके फिर धीरे धीरे लेकर के ना।
वहाँ किनारे में अपन बना के इसको अपन पहले वहाँ जमा कर लेते हैं कि कितना अपन को केजेस बनाना है।
जी।
तो जितना केज अपन को बनाना उस पूरा डायग्राम को, पूरा डिज़ाइन को अपन पहले बाहर में बना लेंगे, उसके बाद फिर इसको अपन अंदर लाने का प्रोसेस करते हैं।
जी।
तो यहाँ पर जैसे हमारा आ गया तो यहाँ अब हम इसको फिक्स करना है तो फिक्स करने के लिए क्या करते हैं हम?
फिक्स करने के लिए अपन वो हैंकर बनाते हैं, कंक्रीट सीमेंट का हैंकर बनाते हैं, उसको अपन बाहर, उसको भी बाहर बनाते हैं, उसको तीन चार दिन पहले अपन बना लेते हैं।
जी।
तो वो जम जाए, सेट होने में टाइम लगता है, उसको पहले बना लेते हैं।
जी, जमने में सेट होने में
कम से कम एक वज़न कम से कम अस्सी से अस्सी नब्बे किलो एक वज़न रहता है। तो अपन इसको जैसे सेटअप को जैसे अंदर ले आते हैं तो इसमें एक रस्सी पे अपन छः हैंकर डालते हैं।
जी। जैसे कि हमने यहाँ पर ये जो हमारे केजेस हैं, जो स्ट्रक्चर है मेन हमारा, उसको हमने यहाँ पर स्टेबल कर लिया है। उसके साथ ये घर को भी किस तरह से तैयार किया इसके बारे में बताएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो रहेंगे वो देख रेख करने के लिए यहाँ पर होंगे, हमारे दाने होंगे, तो यहाँ पर ये हमारा घर रहता है, तो इसका क्या क्या यूटिलाइजेशन उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले समझते हैं कि इसको इंस्टॉल किस तरह से किया गया है।
इसको इंस्टॉल अपन ऐसे करते हैं कि इसको भी अपन बाहरी में करते हैं, जिसमें अपन बैरल जो होते हैं ड्रम, उससे बनाते हैं।
जी।
और सोलह बाई चौबीस के जो पूरा डायग्राम इसका सोलह बाई चौबीस का डिज़ाइन है।
जी।
दस दस मीटर के इसमें फीट के घर हैं, दस मीटर के घर हैं, इसमें दो रूम के घर हैं।
जी।
और इसमें अच्छी सीट है, मजबूत सीट की क्वालिटी सीट है लगाते हैं, अच्छे मजबूत पाइप हैं, जिंदाल के अच्छे मजबूत पाइप लगाते हैं इसमें।
जी। जी।
और इसमें दो रूम दिया जाता है, इसमें सोलर पैनल, लाइट और ये पूरी फैसिलिटी मतलब इसमें करी जाती है।
क्योंकि ये डैम में होने से दोस्तों ये दूरी है, तो यहाँ पर जो रहने वाले हैं उनको यहीं से पूरी सुविधा मिलनी चाहिए। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर हमारे घर जो है यहाँ पर बने गए हैं। अब यहाँ पर हम आगे चलते हैं, जैसे कि ये स्ट्रक्चर तो हमारा आ गया है, इसका इंस्टॉलेशन के बारे में भी बात कर लेंगे। उसके बाद ये जो अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, जैसे यहाँ पर आने के बाद अब अगला स्टेप क्या होने वाला है?
नर्सरी नेट पहले लगाते हैं अपन, जो थर्टी एम एम की होती है और टेन एम एम की होती है, और इसके ऊपर लगाते हैं बर्ड नेट।
जी। जी।
बर्ड नेट प्रोटेक्शन के लिए लगाते हैं, जैसे चिड़िया, चील वील ऐसा कोई चीज़ ना हो, इसके ऊपर प्रोटेक्शन के लिए इसको अपन लगाते हैं।
जी।
और इसके बाद इसमें नर्सरी लगाते हैं अपन, इसमें मछली रहती है, छोटे बच्चे जो अपन ऑफिस में रखते हैं, छोटे बच्चे डालते हैं इसमें, कम से कम दो महीना तीन महीना इसमें रखने के बाद अपन इसको ग्रो आउट में ट्रांसफ़र करते हैं।
नर्सरी में हमने बात किया नेट लगाते हैं, तो ग्रो आउट जो नेट यहाँ पर हमारा लगा हुआ है, तो इसको हम समझेंगे किस तरह से इसको वन बाय वन जो है इंस्टॉल करते हैं। तो
ये अभी अपन ने वहाँ पर नर्सरी नेट देखा है, ये नर्सरी से दूसरी नेट है।
जी।
नर्सरी जो नेट है वो thirty M M, twenty ten M M है और ये थर्टी एम एम है।
जी।
इसका जो साइज़ मैक्स साइज़ होता है बड़ा होता है उससे, नर्सरी से साइज़ बड़ा होता है।
जी।
और इसमें अपन टेन एम एम की रोप रस्सी लगाते हैं और इसका साइज़ जो है एक उंगली बराबर होता है, जिसमें अपन बड़ी मछली शिफ्टिंग करते हैं, जिसमें बच्चा तैयार करने के बाद अपन इसमें शिफ्टिंग कर देते हैं।
जी। जी।
और इसके ऊपर ये प्रोटेक्शन जो लगा है, ये जाल लगी है पतली वाली, ये दाना बाहर ना जा करके अपन इसको इसको लगाए हैं।
जी। जी।
कभी बर्ड नेट ऊपर से भी लगाते हैं, इसका भी प्रोटेक्शन अपन करते हैं कि चिड़िया विड़िया जो चीज़ें हैं मतलब ना कि मछली को उठा के मतलब जैसे चिड़िया, कई चिड़िया आती है जो मछली को निकाल लेती है, तो वो सब ले जाना करके इसलिए बर्ड प्रोटेक्शन उसको ऊपर से किया जाता है।
जी। किसान भाइयों, ये जो आप तैरता हुआ मछली पालन देख रहे हैं, इसमें हम अभी डॉग्स को जो लगा करके दिखाएँगे, इंस्टॉल करके दिखाएँगे, इसको हम किस तरह से जोड़ते हैं एक दूसरे से, तो उसमें कौन से मटेरियल हमारी यूज़ होती है उसके बारे में हमने बात ही करी। तो अभी आपको कुछ देखने को मिल जाएगा, मतलब कुछ कुछ मटेरियल अभी बात करते हुए और साथ ही इंस्टॉलेशन हम आप लोगों को दिखाएंगे। तो वहाँ पर भी इंस्टॉल करके दिखाने वाले हैं, एक डॉग को जोड़ करके दिखा रहे हैं। जी।
ये अपन अभी लगा रहे हैं H D P virgin material के डब्बे हैं, पांटून्स हैं और इसमें सेम उसके नट बोल्ट है एच डी पी मटेरियल के वर्जिंग के मटेरियल के ये भी नट बोल्ट हैं।
जी। जी।
और इसमें चारों तरफ़ से नट बोल्ट लगेंगे, दो इधर लगेंगे, दो उधर लगेंगे, उससे मिला के जोड़ के खांचा बराबर बैठा के इसको टाइट करेंगे अपन।
जी। जी। तो ये जो हम मटेरियल पूरा एच मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, जो कि हमारा पानी में तैरता हुआ रहेगा और डूबेगा भी नहीं, क्योंकि ये
ये डूबेगा नहीं पानी में, मतलब खुल भी जाता है तो डूबेगा नहीं, पानी में तैरते ही रहेगा।
जी।
और कुछ भी हो जा हो जाता है या नट बोल्ट खुल भी जाते हैं कोई चीज़ कारण वर्ष में ज़्यादा हवा आने से टूट जाते हैं तो भी ये पानी में तैरते ही रहेगा, नट बोल्ट भी तैरते रहेगा और ये तुम्हारा डब्बे भी तैरते रहेंगे, पांटून भी तैरते रहेगा।
जी। जी। और इसमें जैसे कि हम आगे बात करें, इसमें जैसे कि हमने कुछ मेंटेनेंस के बारे में भी बात करी थी कि इसमें मेंटेनेंस किस तरह से रहे, क्योंकि इसकी लाइफ तो काफ़ी रहती है, बस एक देख रेख जो है वो किस तरह से अच्छे से इसको और लाइफ को अच्छा किया जा सकता है। ये
ये बीच बीच में मतलब क्या होता है, जैसे इसका मेंटेनेंस करना रहता है, जैसे नट बोल्ट टाइट करना, सेंटर पिन टाइट करना, तो जैसे हवा ज़्यादा तेज़ आ गई, हवा जैसे ज़्यादा चल रही है, तूफान जैसे आ रहे हैं, तो बीच में क्या होता है नट बोल्ट थोड़ा तो हो जाते हैं।
जी। जी।
जैसे एंटी लॉक अभी कंपनी स्टार सप्लायर द्वारा बनाया जा रहा है, वो लॉक हो जा रहा है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती, लेकिन कहीं ज़्यादा एक बार कसने के बाद वो लॉक हो जाता है।
मतलब एक बार वो कसने के बाद लॉक हो जाए, जैसे अभी यहाँ पर कस रहे हैं तो इसको हम लॉक कर
हाँ, इसको एक बार कसने के बाद ये लॉक हो जाएगा, ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा।
जी।
सेंटर पिन को भी घुमाने से अपन ये लॉक हो जाती है, ये खुलती नहीं है, बहुत मुश्किल पे खुलती नहीं है।
जी। जी।
तो जब या फिर एकदम ही ज़्यादा मैक्सिमम तूफान तेज़ होने से होता है तो कहीं मान लो एक आध दो बार कमज़ोर होने से टूट जाता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन टूटता बहुत कम ही टूटता है इसमें।
जी। तो इस तरह से यदि हम इसको मेंटेनेंस के साथ रखें, नट बोल्ट को टाइट वगैरह करके और सही देख रेख में, तो फिर ये हमारी लाइफ भी काफ़ी अच्छी होने वाली है। उसके बाद दोस्तों इसमें आप लोग देख रहे हैं इसका इंस्टॉलेशन हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें हम चल भी रहे हैं साथ में।
हम्म।
तो ये दो तरीके से लगाया गया है, एक जो है रनवे के लिए जिसमें दो बॉक्सेस लगा कर रखे हैं और एक सिंगल यहाँ पर रखा हुआ है।
हम्म।
तो इस तरह से दोस्तों हमारे ये पूरा इंस्टॉलेशन जो है कंप्लीट हो जाता है, जिससे हम Fish farming करते हैं तो ये हमारे जो है इसमें हमारी फ्रेश जो होता है मछलियाँ हमको काफ़ी अच्छी क्वालिटी की, हाई क्वालिटी की जो मछलियाँ इसमें हमको देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों वीडियो आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताएं, और क्या कहना चाहेंगे Cage Culture के बारे में हमारे किसान भाइयों को लास्ट में।
ये जो है मतलब ये जो मटेरियल जो स्टार सप्लायर के द्वारा जो मटेरियल लगाया जाता है, H D P original material लगाते हैं, नेट इसमें अच्छी क्वालिटी का देते हैं और डब्बे पांटून्स जो हैं अच्छी क्वालिटी के हैं, मजबूत पांटून है, नट बोल्ट सेंटर पिन ये सभी चीज़ पांटून सब मजबूत हैं।
नेट अच्छी क्वालिटी का है, ट्वेंटी ट्वेंटी के भी नेट अच्छी क्वालिटी के, सभी मटेरियल मतलब एक नंबर एक वन क्वालिटी का स्टार सप्लायर देता है।
जी, तो इसमें आप लोगों को पूरी तरीके से ए टू जेड मदद मिलने वाली है इंस्टॉलेशन को लेकर के। गवर्नमेंट जैसे कि हमने बात करी थी सब्सिडी की बात करें, अप्रूवल की बात करें, ये सारी चीज़ें भी आप लोगों को मिलने वाली है। तो यहाँ पर दिए गए नंबर पर आप जाकर के संपर्क कर सकते हैं, फिर डिस्क्रिप्शन में भी इनका पूरा डिटेल है, वहाँ पर भी आप जा सकते हैं। हाँ, जो कि स्टार सप्लायर इसमें काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है, तो उस पर आप लोगों को पूरा ए टू जेड हमको वीडियो देखने को मिल गया इंस्टॉलेशन को लेकर के। और साथ ही इसमें जो Fish farming की यदि आप वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ पर लिंक पर जा करके देख सकते हैं, जिसमें हमने पहले वीडियो में पूरे डिटेल्स में बात कर ली थी कि हमारा इसमें किस तरह से प्रोडक्शन निकल कर आता है, किस तरह से इसमें फार्मिंग करते हैं, फीड रेशियो क्या रहने वाला है, तो उस पर हमने पूरी डिटेल यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। इस वीडियो में हमने पूरा इंस्टॉलेशन से रिलेटेड बात किया। इसके अलावा भी आपके मन में कोई सवाल है तो यहाँ पर नीचे दिए गए नंबर पर जा सकते हैं, फिर डिस्क्रिप्शन में भी इनका पूरा डिटेल है, तो वहाँ पर भी आप जा करके मिल सकते हैं और पूरी जानकारी वहाँ से ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही अन्य किसान भाइयों के साथ शेयर कर दीजिए, ताकि इसी तरह की उनके पास रिजर्वायर है तो इस तरह से वह Cage Culture में Fish farming करके अच्छा बेनिफिट और अच्छा मुनाफा जो है वह ले पाएँ।